Good morning, this is Doctor Anita Mathur, Babu Shobharam Government Arts College Alwar. आज हम थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए जो उनका भारत का भूगोल है उस पेपर के लिए अपवाह तंत्र की बात करेंगे। ये जो अपवाह तंत्र क्या होता है, उसकी क्या, उसका क्या पैटर्न होता है, उसकी क्या स्थिति है, और पूरे भारत में, भारत एक विशाल देश है, यहाँ पर अलग अलग प्रकार के वाटर बॉडीज़ पाए जाते हैं, अलग अलग प्रकार की स्थलाकृति के कारण जो उनका ड्रेनेज पैटर्न है वो डिफरेंट टाइप का होता है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। अगर हम भारत के जल संसाधनों की बात करें तो ये देखेंगे कि विश्व का चार प्रतिशत जल संसाधन भारत में है और इसमें जो प्रोफेसर के एल राव है उनके अनुसार देश में कम से कम 1.6 किलोमीटर लंबाई की आ, करीब करीब 10,360 नदियां हैं और जिसमें और औसत जो वार्षिक प्रवाह होता है जल का वो अठारह सौ उनहत्तर अरब घन किलोमीटर के लगभग उन्होंने माना है। उनकी अपनी रिसर्च की फाइंडिंग्स हैं ये। अगर हम भौगोलिक दृष्टि या बाधाओं की और विषमताओं की बात करें तो इसमें से आ, केवल 690 घन अरब घन मी किलोमीटर लगभग हम ये माने कि जो टोटल है अपना इसका 32 प्रतिशत सतही जल का उपयोग हो पाता है। जितना भी हमारे को अवेलेबल है उसमें से जो हम यूज़ कर रहे हैं वो मात्र 32 परसेंट है। इसके अतिरिक्त अगर हम नेशनल लेवल पे बात करें या पारंपरिक भंडारण की बात करें, प्रवाह मोड़कर पुनः आपूर्ति योग्य बनाने की बात करें तो 432 अरब घन मीटर जल ही हमारे को उपलब्ध रहता है। और सबसे अधिक जो जल का प्रवाह है वो हम गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु, इन तीनों नदियों का जो बहाव क्षेत्र है उसमें मानते हैं और जो लगभग भारत के बहाव क्षेत्र का 60 परसेंट हिस्सा जो है वो इसके अंदर कवर हो जाता है। तो हम ये मान सकते हैं कि ये जो नदियां हैं ये ही भारत के ड्रेनेज पैटर्न का, ड्रेनेज सिस्टम का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपना ये ज़रिया है। अब हम अगर नदी के बेसिन के अनुसार देखें तो गंगा, गोदावरी और कृष्णा इसका क्षेत्र सबसे बड़ा है, जहां अनेक वर्षा क्षेत्र भी हैं। गंगा बेसिन का विस्तार दक्षिण पश्चिम में चंबल, सिंध और बेतवा और केन तक है और कृष्णा नदी का जो बेसिन है वो पर्याप्त वर्षा मिलने के उपरांत भी इसके प्रवाह क्षेत्र में अनेक शुष्क क्षेत्र भी इन क्षेत्रों में ये जो कृष्ण कृष्णा का बेसिन है वहाँ पर हैं। पूर्व की ओर प्रवाहित अधिकांश नदियाँ पश्चिमी घाट से निकलती हैं, जो पर्याप्त वर्षा वाले स्रोतों से पोषित है। जितनी भी ये जो हमारा प्रवाह तंत्र है इसमें नदियों का जो उद्गम है वो पश्चिमी घाट से होता है। फिर भी पश्चिमी घाट के पूर्व में महाराष्ट्र में धुले में बीजापुर बेलारी तक वृष्टि छाया प्रदेश पाया जाता है, वर्षा की आपूर्ति कम होती है।
और इसका क्या रिज़ल्ट रहता है कि यहाँ पर थोड़ा सा जो <clears throat> पश्चिमी घाट का क्षेत्र है ये वाला, इसमें वर्षा की मात्रा कम होने से फ्लो जो है वो कम होता है। और पूर्वी भाग में पर्याप्त जलापूर्ति होने से नदियों में जल की मात्रा अच्छी रहती है, वर्ष पर्यंत रहती है। अब हम अगर भारत की पूरी बात करें तो सतही जल के जो मुख्य साधन होते हैं, जो हमें ज़मीन के ऊपर दिखाई देते हैं, उसमें नदियाँ, झीलें, तालाब और पोखर इत्यादि होते हैं। सतही जल का अधिकांश भाग नदियों में जाता है, क्योंकि फ्लो जो है नदी का, वो फ्लो जो है वो इसी में होता है, नदियों में ही होता है। और ये जिस जिस क्षेत्र से होकर गुजरती हैं, वहाँ पर ये उन क्षेत्रों को हरा भरा कर देती हैं। और एक जो सदाबहार नदियाँ होती है उसमें वर्ष भर पानी की आवक बनी रहती है। जैसे हिमालय क्षेत्र से जो नदियाँ निकलती हैं वहाँ पर जैसी गर्मी की ऋतु शुरू शुरू होती है, बर्फ़ पिघलना शुरू हो जाती है, इसलिए उस नदी में, उन नदियों में साल भर जो आवक रहती है पानी की। तो इस आधार पर हम ये देखते हैं कि दोनों प्रकार की नदियाँ हमारे यहाँ पे पाई जाती हैं। पश्चिमी भाग जो है राजस्थान जो है इसका भारत का पश्चिमी हिस्सा जो थार के रूप में है, यहाँ पर कोई नदी उस तरह की प्रवाहित नहीं होती है, यहाँ पर उस तरह का कोई जल स्रोत नहीं है प्राकृतिक तौर पर, और ये जो क्षेत्र है ये शुष्क क्षेत्र के रूप में हम इसको मानते हैं। अगर हम नदियों की बात करते हैं तो उत्तरी भारत की नदियों की बात सबसे पहले करते हैं, क्योंकि ये नदियाँ वर्ष पर्यंत बहने वाली नदियाँ हैं। ये हिमालय पर्वत में जो हिमनद हैं, जो ग्लेशियर्स हैं और जो झीलें बनी हुई हैं उनसे निकलती हैं, इसीलिए गर्मी के मौसम में भी इसमें पानी की कमी नहीं होती है। इन ग्लेशियर्स के पिघलने की वजह से ये पानी निरंतर इसमें प्रवाह इसमें होता रहता है। तो अगर हम इन नदियों की बात करें तो सबसे पहले हम सिंधु नदी की बात करेंगे, जो तिब्बत में स्थित मानसरोवर झील के समीप कैलाश हिमानी इस से इसका, इस नदी का उद्गम होता है। और इस क्षेत्र की समुद्र से जो ऊंचाई है वो करीब करीब 5180 मीटर की ऊंचाई पर है। और ये जो अपने उद्गम स्थान के आगे लद्दाख के फेहक नगर को घेर कर बहती है और आगे चल के काराकोरम दर्रे के पास जास्कर नदी में मिल जाती है। दाईं ओर श्लोक, गिलगिट और काबू, काबुल नदी जो है वो इसमें मिल जाती है। इस नदी की टोटल जो लंबाई हम मानते हैं वो है दो हज़ार आठ सौ अड़सठ करीब किलोमीटर हम इसको मानते हैं। और इसका जो प्रवाह मार्ग है जिसमें ये प्रवाहित होती है वो ग्यारह चौंतीस किलोमीटर का है। और ये जो क्षेत्र है, इस ये इससे भारत का बहुत बड़ा विशाल क्षेत्र लाभान्वित होता है, जिसको करीब करीब हम एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र मानते हैं, जो इस नदी से प्रभा प्रभावित या लाभान्वित होता है। और इसका प्रवाह जो है भारत के अतिरिक्त पाकिस्तान में भी है इसका प्रवाह क्षेत्र, और ये नदी अरब सागर में गिरती है। या इसका उद्गम कहाँ से हुआ? मानसरोवर झील से, और ये लास्ट में जाकर अरब सागर में मिल जाती है। उसके बाद हम झेलम की बात करते हैं। ये नदी कश्मीर घाटी के दक्षिण पश्चिम में बेरीनाग में स्थित एक झरने से निकलती है। यह अपने उद्गम से उत्तर की ओर वूलर झील होती हुई दक्षिण पश्चिम में बहती है। और ये जो अनंतनाग है और बारामूला जो कश्मीर के एरियाज़ हैं वो इसके मार्ग में आते हैं। मंगला इसकी सहायक नदी है और ये पाकिस्तान में भी इसका प्रवाह है और भारत में लगभग इसका 1180 किलोमीटर में ये नदी बहती है। उसके बाद हम बात करते हैं चिनाब की। ये सिंधु की सहायक नदी के रूप में हम इसको जानते हैं, परंतु ये नदी भी बहुत लंबी है और हम ये मानते हैं कि इसका, इसकी जो लंबाई है वो कर, करीब 1180 किलोमीटर है। इसका जो समुद्र तल से ऊंचाई है 4480 मीटर है और इसका जो उद्गम है वो हिमाचल प्रदेश के लाहुल में टांडी के समीप बाराचला दर्रा से ये नदी निकलती है, वहाँ से इसका उद्गम होता है। ये चंद्रा और भागा, चंद्रभागा नदी है, उनके साथ मिलकर बनी है। अतः हिमाचल प्रदेश में इसे चंद्रभागा के नाम से भी पुकारते हैं। जो उसका लोकल नेम है वो चंद्रभागा उसको वहाँ पर कहा जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं रावी नदी की। रावी नदी जो है ये भी सिंधु की एक मुख्य सहायक नदी के रूप में हम इसको मानते हैं। ये पीर पंजाल और धौरा धौलाधर जो श्रेणियां हैं हिमालय की, उनके बीच में आ, बांगाहल बेसिन है। ये रोहतांग दर्रे पर इस नदी का उगम उद्गम स्थल है, वहाँ से ये नदी निकलती है। उसके बाद ये पंजाब लाहौल नदी के नाम से भी, पंजाब में हम इसे छोटी नदी और लाहौर में इसे लाहौरी नदी के नाम से इसको जाना जाता है। ये जो नदी है इसकी समुद्र तल से ऊंचाई इसके उद्गम की 4570 मीटर की है। और भारत में जो इसका फ्लो है, क्योंकि ये पाकिस्तान के भी बड़े हिस्से में बहती है, भारत में जो इसका फ्लो है वो 720 किलोमीटर के क्षेत्र में है। इसका टोटल जो अपवाह क्षेत्र है वो करीब पाँच हज़ार नौ सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर का है और इसको, इस नदी को इरावदी नाम से भी जाना जाता है। इसका जो संस्कृत नेम है वो इरावदी नाम है। इसके बाद हम बात करते हैं व्यास नदी की। ये भी एक सिंधु की सहायक नदी है और इसका जो उद्गम होता है वो ब्यास कुंड से होता है। ये जो ब्यास कुंड है ये रोहतांग दर्रे के पास स्थित है और ये लगभग 625 किलोमीटर की लंबाई में भारत में बहती है। इसका जल ग्रहण क्षेत्र 25,000 किलोमीटर से ज़्यादा है और संस्कृत में इसको हम विपाशा नदी के नाम से जानते हैं। विपाशा या इसको आ, जो लोकल नेम है आर्गिकिया नदी के नाम से भी हम इसको जानते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं सतलज नदी की। ये जो सतलज नदी है इसका उद्गम कैलाश पर्वत श्रेणी जो है उसके दक्षिणी ढाल पर मानसरोवर झील के निकट एक झील है, उसका नाम है राक्षस झील, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई लगभग 4555 किलोमीटर है। वहाँ से इस, इसका उद्गम माना जाता है और हिमाचल प्रदेश में शिपकी दर्रे से इसकी इसका प्रवेश होता है। ये जो दर्रा है ये दरमा दर्रा के पास स्थित है और ये जो सतलुज नदी है ये भी आ, सिंधु की एक प्रमुख सहायक नदी है और भारत में ये नदी जो है ये करीब 1050 किलोमीटर के क्षेत्र में बहती है। इसका जल ग्रहण क्षेत्र लगभग 24,000 वर्ग किलोमीटर है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भाखड़ा और नांगल बाँध जो है वो यहाँ पर बना हुआ है और ये भारत की आर्थिक स्थिति में इसका बहुत बड़ा योगदान रहता है क्योंकि ये बाँध हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है और संस्कृत में इसे शतुद्री का नाम भी दिया गया है। तो ये जो सतलज नदी है ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण नदियों में हम इसको मान सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं एक कंपैरेटिवली जो छोटी सहायक नदियाँ हैं उसमें जास्कर और श्लोक, ये वो नदियाँ हैं जो सिंधु की अन्य सहायक नदियों में हैं। ये जास्कर श्रेणी से इसका उद्गम स्थल होता है और लेह के समीप, ये लेह जो स्थान है उसके समीप ये नदियाँ जाकर सिंधु में मिल जाती है। श्लोक का उद्गम जो है वो कराकोरम के पास में होता है और ये किरिस के पास जाके सिंधु नदी से मिल जाती है। इसके अतिरिक्त सिंधु की सहायक नदियों में अगर हम बात करें तो द्रास द्रांसनायक नामक नदी भी इसकी सहायक नदी के रूप में है। फिर हम बात करते हैं सरस्वती नदी की। ये जो सरस्वती नदी है ये अम्बाला ज़िले के पास में सिरमौर की शिवालिक पहाड़ियों से निकलती है और ये अद्रपदी में प्रविष्ट होती है। भवनीपुर बालछापर के बीच ये नदी विलुप्त हो जाती है और ऐसा माना जाता है कि इस नदी का फ्लो जो है वो राजस्थान के पश्चिम तक आता था। और अगर हम इसकी ये स्थिति देखते हैं तो ये करनाल के समीप ये फिर निकलती है। बालछापर के आसपास ये विलुप्त हो जाती है, करनाल के समीप ये फिर निकलती है। घग्गर नदी और सरस्वती को अलग अलग नामों से भी यहाँ पर पुकारा जाता है। और हम वेस्टर्न राजस्थान में अब हम इस नदी की खोज कर रहे हैं क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस नदी का अंतर प्रवाह अभी भी है और ये नदी ज़मीन के नीचे प्रवाहित हो रही है। और वैदिक साहित्य में इस नदी का बहुत महत्वपूर्ण विवरण हमें मिलता है। उस विवरण के आधार पर अब जो हमारे रिमोट सेंसिंग वाला जो डिपार्टमेंट है वो इसकी खोज में लगा है और ऐसे प्रमाण हमें मिले हैं कि ज़मीन में नलकूप खोद के जब पानी निकाला गया वेस्टर्न राजस्थान में बाड़मेर के समीप तो मीठा पानी निकला। तो उससे हमारा ये जो विश्वास है ये पक्का हो जाता है कि यहाँ पर कोई ना कोई अंतर प्रवाह है, ये नदी अंदर प्रवाहित हो रही है और हो सकता है आने वाले समय में हम इसके जल का प्रयोग कर सकें। तो आज हमने देखा ये जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के बारे में पढ़ा, कल हम गंगा नदी के ऊपर अध्ययन करेंगे। Thank you.